Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे दी रेशियल यूटोपिया। अब देखिए, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से जर्मनी में एक रेशियल स्टेट को स्टैब्लिश किया गया। मैंने आपको बताया है कि तरह तरह की स्ट्रेटेजीज अडॉप्ट की गई थी ताकि क्या कर सकें, ताकि जितने भी लोग जिन्हें अनडिजायरेबल कंसीडर किया जाता था जर्मनी में, हिटलर के द्वारा, नाजीज के द्वारा उन्हें एलिमिनेट किया गया। And who remain the worst sufferer in that, ठीक है। तो सबसे ज्यादा सफर किसने किया? सबसे ज्यादा सफर किया ज्यूस कम्युनिटी के लोगों ने, ठीक है। क्यों किया वह भी हमने डिस्कस किया था। अब इस वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि ये रेशियल यूटोपिया होता क्या है। यूटोपिया का मतलब क्या होता है? बेसिकली एक ऐसी सिचुएशन इमेजिन करना जहां पे everything is fine according to you, ठीक है। आप कंसीडर करते हैं कि everything is fit and perfect what you presume to be, ठीक है। आप ऐसा सोचते हैं कि हाँ चीजें ऐसी होना चाहिए। जैसे मेरे लिए रेशियल यूटोपिया क्या होगा कि हर बच्चा पढ़ ले, ठीक है। तो रेशियल यूटोपिया नहीं, मेरे लिए सिर्फ यूटोपिया का मीनिंग बता रहा हूं मैं आपको कि यूटोपिया क्या होगा कि मतलब हर बच्चा पढ़ ले तो वो यूटोपिया कहलाएगा। आया समझ में? उसी सेंस में क्या होता है यहाँ रेशियल यूटोपिया मतलब नाजीज कह लीजिए या हिटलर कह लीजिए, वो क्या चाहते थे, एक ऐसी सिचुएशन इमेजिन करना चाह रहे थे, एक ऐसी सिचुएशन को इमेजिन कर रहे थे जहां पे एक ही रेस के लोग रहे, सब कुछ उनके अकॉर्डिंग हो, सारे लोग नॉर्डिक आर्यंस रहे। तो ये सारी चीजों को कंसीडर किया गया था रेशियल यूटोपिया के अंडर में। अब आपने कंसीडर तो कर लिया, लेकिन इस चीज पे काम कैसे किया, तो हम वही सारी चीजें पढ़ेंगे कि पोलैंड में क्या एट्रोसिटीज हुई, पोलैंड को कैसे ऑक्यूपाई किया गया, ये सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएगी मतलब इस वीडियो को देखने के बाद में। स्टार्ट करते हैं। तो genocide and war became two side of the same coin. अब समझना यहाँ पे बहुत अच्छी चीज है ये। जीनोसाइड क्या होता है? जीनोसाइड मतलब क्या है कि लार्ज स्केल पे लोगों की हत्या करना। लार्ज स्केल पे लोगों की हत्या करना मतलब जैसे हम बोलते हैं कि बहुत नरसंहार कहते हैं हिंदी में इसे, ठीक है। नरसंहार मतलब क्या है कि बहुत सारे लोगों को एक लार्ज लेवल पे आप जब मारने लगते हो तो वो जीनोसाइड कहलाता है, ठीक है। और ये जीनोसाइड कहाँ हुआ था? ये जीनोसाइड हुआ था जर्मनी में। किसके अंडर में? नाजीज के अंडर में, हिटलर के अंडर में। तो अब यहां पे लिखा है genocide and war became two side of the same coin. Two side of the same coin का मतलब क्या है कि जैसे हम देख रहे थे कि under the shadow of war, मतलब लड़ाई के नाम पे क्या हो रहा था, देश में क्या चल रहा हो किसको पता लगेगा। तो लड़ाई के नाम पे ये हिटलर अपने ही देश में ज्यूस जो थे, जिप्सीज जो थे, दूसरे जितने भी अनडिजायरेबल्स थे, उन्हें क्या कर रहे थे, उन्हें लार्ज स्केल पे मार रहे थे। और तो और वो सारे जर्मन्स भी जो इनके अगेंस्ट में बोलते थे, या फिर वो सारे जर्मन्स जो फिजिकली फिट नहीं थे, जो अनडिजायरेबल की तरह कंसीडर किए जाते थे, उन सभी लोगों को मारा जा रहा था, ठीक है। तो killing of people under the shadow of war, ठीक है। तो इस सेंस में मैंने कहा है कि एक हाथ पे तो आप लड़ाई लड़ रहे हो, दूसरे हाथ पे क्या कर रहे हैं, अपने ही लोगों को, अपने देश में बहुत सारे लोगों को मार रहे हो ताकि किसी को पता ना लगे वॉर के नाम under the shadow of war you are killing people on large scale, ठीक है। तो ये सारी चीजें चल रही थी कहां पे, जर्मनी में। अब क्या होता है कि हमने देखा था कि 1939 में वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो जाता है सितंबर में। कब? जब पोलैंड पे कब्जा कर लिया जाता। तो वही ऑक्यूपेशन होता है पोलैंड पे, और पोलैंड के ऊपर कब्जा करने के बाद में ही लार्ज स्केल पे ये जिनोसाइड भी स्टार्ट होता है। क्या होता है? ऑक्यूपेशन ऑफ पोलैंड होता है। कब होता है? ध्यान रखना आपको, 1939, to be more precise September 1939, ठीक। यहां पे कब्जा किया, कब्जा करने के बाद में क्या होता है कि हिटलर की आइडियोलॉजी मैंने आपको समझाई थी, लेबेनसरम की आइडियोलॉजी थी। लेबेनसरम की आइडियोलॉजी के हिसाब से क्या चाहते थे हिटलर? लेबेनसरम की आइडियोलॉजी के हिसाब से हिटलर ये चाहते थे कि चीजें कैसी होना चाहिए, चीजें ऐसी होना चाहिए कि हमारे पास ज्यादा लिविंग स्पेस रहे, ज्यादा लिविंग स्पेस रहेगा, ज्यादा रिसोर्सेज रहेंगे। तो अब देखो क्या है, ये जर्मनी से इन्होंने क्या किया, हमला किया, कहां? पोलैंड की तरफ। पोलैंड की तरफ हमला किया और हमला करने के बाद में पोलैंड को अपने कब्जे में कर लिया। अब पोलैंड में भी क्या था कि जो नॉर्थ ईस्ट वेस्टर्न कह सकते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न से लगा के वेस्टर्न, ये जो पूरा पार्ट है, ठीक है, इस पार्ट में तो क्या होता है, इस पार्ट में जर्मनी अपने लोगों को सेटल करवा देती है, ठीक है। मतलब जितने भी आर्यंस थे, जितने भी जर्मन्स थे जो डिजायरेबल थे, वो लोग सारे सेटल हो जाते हैं। अब वो सारे सेटल हो जाएंगे तो आपके मन में सवाल ये आ रहा होगा कि ज्यूस कहाँ जाएंगे, ठीक है, आप इन्हें इनके घर से निकाल दोगे फिर ये जाएंगे कहाँ? तो उनके लिए गेटोज बना दिए गए। गेटोज पिछले वीडियो में बताया मैंने, स्पेशली डिमार्केटेड एरियाज जो रहते हैं। तो जैसे पूरा पोलैंड था, इधर सोवियत यूनियन आ जाएगा हमारा, ठीक है। तो जो पूरा पोलैंड था, इस पूरे पोलैंड में क्या किया उन्होंने कि स्पेशली डिमार्केटेड एरियाज गेटोज बना दिए। अब इन गेटोज में क्या कर दिया, जितने भी लोग यहां पे, जैसे ये पॉलिश है मान लो, ठीक है, ये पोलैंड का एक सिटीजन था, तो इस पोलैंड के सिटीजन को क्या बोलेंगे, यहां से उठ के आप जाओ किधर, इधर, इधर मतलब गेटोज में रहिए। अब इन गेटोज में क्या होता था, तो पीरियोडिक ऑर्गेनाइज्ड वायलेंस होते थे, धीरे धीरे यहां इनकी गिनती को वो कम कर देते थे, मारते जाते थे। तो ये हुआ था, ठीक है। तो जैसे ही ऑक्यूपेशन होता है, कहां पर ऑक्यूपेशन होता है, जैसे ही ऑक्यूपेशन होता है पोलैंड पर, तो पोलैंड के ऑक्यूपेशन के बाद में किस तरह से चीजें बदलती है वो मैंने आपको समझाया। पोलैंड पे ऑक्यूपेशन मतलब पोलैंड को आपने कब्जा कर लिया, फिर उसके बाद में settlement of ethnic Germans brought in from occupied Europe. तो मैंने आपको ये भी बताया था ऑक्यूपाइड यूरोप क्यों लिखा, ये शब्द समझाता हूं मैं। जैसे हमने देखा था ऑस्ट्रिया को अपने साथ मिला लिया, सुडेटनलैंड के पार्ट को अपने साथ मिला लिया, राइनलैंड को फिर से कैप्चर कर लिया। तो ये सारा ऑक्यूपाइड यूरोप जितना भी था जर्मनी के पास में, अब यहां से जो लोग आए होंगे इन लोगों को रहने के लिए जगह भी देना होगी, ठीक है। तो इन लोगों को क्या करा, जितना भी पोलैंड पे ऑक्यूपाई करा था तो उस ऑक्यूपाइड पोलैंड पे एथनिक जर्मन्स को सेटलमेंट करवा दिया, ठीक है। जो पोलैंड के सिटीजन थे उनके घर में रहने को दे दिया उनके, और पोलैंड के सिटीजन्स को जितने भी पोल्स थे उनको सब घर से निकाला, और घर से निकालने के बाद में, ठीक है, उन्हें कहां पहुंचाया, तो वही मैं बता रहा हूं। Then where did the Poles went then, ठीक है, पोल्स कहां गए, ये सवाल बनता है एक बहुत बड़ा कि आपने उनको उनके घर में से निकाल दिया, वो जाएंगे कहां, ठीक है। तो Poles were forced to leave their home and properties, उनको अपना घर और अपनी प्रॉपर्टी, अपनी जायदाद संपत्ति सब कुछ छोड़ना पड़ा। छोड़ के कहां गए वो, गेटोज में रहने गए। अभी मैंने आपको पिछले मैप में बताया कि एक एरिया बता दिया पोलैंड का कि यहां पे तुम सभी लोग रहो, ठीक है। तो और अपनी घर, अपना जायदाद, अपनी संपत्ति सब कुछ छोड़ना पड़ा। They were moved in other part called general government. और ये जो गेटोज बनाए थे तो इन गेटोज को एडमिनिस्टर कौन करता था? इन्हें एडमिनिस्टर करती थी जनरल गवर्नमेंट। जनरल गवर्नमेंट मतलब एक जनरल गवर्नमेंट बना ली कि जितने भी लोग अनडिजायरेबल है उनको पता था कि इनको अल्टीमेटली क्या करना है, हमें सबको मारना है, तो ये जनरल गवर्नमेंट वाले पार्ट में क्या कर दिया, सभी लोगों को ठूस दिया एक तरह से कि आप यहां पे रहो। फिर उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में अगर ऐसा लग रहा था कि कोई इंसान ऐसा है जो इंटेलेक्चुअली बहुत ज्यादा क्या है, समझदार है, या फिर जो कह सकते हैं जो हमारे अगेंस्ट में आवाज उठा सकता है, तो पहले उन्हें मारना चालू करा। क्यों, मैं समझाता हूं, ठीक है। Polish intelligentsia were murdered. Intelligentsia मतलब कि वो लोग जो समझदार थे, जो तर्क करना सीख चुके थे, जो लोग क्वेश्चन कर सकते थे, जिनके अंदर दिमाग था, ठीक है, जिनके अंदर लीडरशिप क्वालिटी थी, तो ऐसे लोगों को सबसे पहले मारा गया पोलैंड पे कब्जा करते थे। क्यों मारा गया होगा, उसके पीछे कारण है, ठीक है। To keep people intellectually and spiritually servile, मतलब सर्वाइल यानी एक तरह से क्या कर देना, आप आगे ग्रोथ नहीं कर पाओगे, आपको वहीं पे खत्म कर दिया, ठीक। ताकि क्या हो कि आपने जब, जैसे आपने एक स्टेटमेंट सुना है वाला, ठीक है, कि एक ग्रुप है, अगर एक भेड़ का ग्रुप है, भेड़ समझते हो ना, जो शिप होती है, तो एक भेड़ के ग्रुप को अगर एक लीडर है, शेर लीडर, वो लीड कर रहा है, तो उससे आपको डरना होगा, बजाय उसके कि एक शेर के ग्रुप को। ये स्टेटमेंट कुछ ऐसा है, मुझे ध्यान आया एग्जैक्ट तो मैं आपको बताता हूँ। तो वही फिलोसफी यहाँ पे लगाई गई है क्या, कि अगर पॉलिश इंटेलिजेंसिया नहीं रहेगा, मतलब सोचने वाले समझने वाले लीडर्स नहीं रहेंगे, तो क्या होगा, तो जितनी भी जनता है वो जनता कैसे हो जाएगी, वो सर्वाइल हो जाएगी एक तरह से, उसमें कोई जान ही नहीं रहेगी, वो फिर स्लीपर सेल वाला जो कंसेप्ट है वो स्लीपर सेल की तरह सोई रहेगी। तो हम क्या कर सकते हैं, वहां के लोगों को आराम से कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई लीडर होगा तो फिर वहां के लोगों के अंदर क्या रहेगा, हमेशा प्रोटेस्ट की भावना बरकरार रहेगी ना। तो उस चीज को खत्म करने के लिए क्या करते हैं, उस चीज को खत्म करने के लिए सबसे पहले जो जितने भी लीडर्स थे, जो भी पॉलिश इंटेलिजेंशिया था, पहले उन लोगों को मारा गया, ठीक है। फिर क्या किया जाता था, Polish children who looked like Aryans were snatched from their family. क्या करते थे, बच्चों का छुड़ा के बच्चों को कहां ले जाते थे, वो मैं समझाता हूं। तो क्या होता था, जैसे पोलैंड पे जब कब्जा हो रहा तो जर्मन सोल्जर्स ये देखते थे अगर किसी माता पिता के पास किसी फैमिली में कोई बच्चा है, छोटा बच्चा है, ठीक है, 1 साल का 2 साल का, तो उस बच्चे को अगर वो देखते थे कि बच्चा आर्यंस की तरह दिख रहा है, ब्लू आईज है उसकी, ब्लॉन्ड हेयर्स हैं, तो उस बच्चे को छुड़ा लिया जाता था। किससे? उस फैमिली से, उस माँ से उस बच्चे को छुड़ा लिया जाता था। अब उस बच्चे का करते क्या थे ये, ठीक है, तो उस बच्चे को क्या किया जाता था, एक रेस एक्सपर्ट होता थे, ठीक है। रेस एक्सपर्ट मतलब क्या है कि जो नस्ल पहचानते थे बच्चों की कि हाँ कौन सी नस्ल का बच्चा है, कौन सी नस्ल का नहीं है। अगर आपने वो स्पार्टन्स वाली वो मूवी देखी है 300, तो उसमें भी आपने देखा होगा कि वो जब स्टोरी सुना रहे होते हैं कि किस तरह से स्पार्टन्स are the best में वो चेक करते हैं कि बच्चा पैदा होते थे, सबसे पहले एक बुजुर्ग इंसान देखता है कि हाँ ये बच्चा उस नस्ल का है नहीं है, तो उसी तरह से रेस एक्सपर्ट एग्जामिन करते थे। और अगर बच्चा पाया जाता था कि हाँ ये जर्मन मतलब नॉर्डिक आर्यन रेस का बच्चा हो सकता है, तो उसे क्या किया जाता था, उसे किसी जर्मन फैमिली को डोनेट कर दिया जाता था, बोल दिया था कि ये जर्मन फैमिली जिनके घर बच्चे नहीं है वो इन बच्चों को पाल लेंगी। छोटे बच्चे रहते थे, बच्चों को कुछ ध्यान भी नहीं देता था। इस तरह से क्या किया जाता था, एक बोल सकते हैं ना कि जो हम पिछले वीडियो में डिस्कस किया था एस्टैब्लिशमेंट ऑफ रेशियल स्टेट, तो वो सारे एक ही रेस के लोग चाहते थे। और अगर बच्चा, अब आपके मन में सवाल ये आया होगा कि अगर बच्चा छुड़ाने के बाद में रेस एक्सपर्ट ने बोल दिया कि नहीं ये बच्चा नॉर्डिक जर्मन आर्यन नहीं है, मतलब आर्यन की कैटेगरीज में नहीं आता है, तो उस बच्चे को क्या ऑर्फेनेज वगैरह में छोड़ दिया जाता था और ऑर्फेनेज में बच्चा अपने आप ही मर जाता था क्योंकि वहां पे कोई फैसिलिटीज नहीं होती थी। तो इस तरह से चीजें बदल रही थी, ठीक है। Aryan childrens were given to German families, आ गया समझ में, यही सारी चीजें हुई हैं। तो ये रेशियल यूटोपिया था, मतलब वो जो इमेजिन करना चाह रहे थे एक ऐसी सिचुएशन की जहां सब कुछ सही हो गया, where everything would be according to them, तो इस सिचुएशन को क्रिएट करने के लिए कुछ एफर्ट्स भी डाले गए। क्लियर है? अब देखो यहाँ पे कुछ और एट्रोसिटीज के बारे में मैं आपको बताता हूं कि कैसे लोग सफर करते थे। अभी मैंने आपको पोलैंड वाला एग्जाम्पल बताया, पोलैंड वाले एग्जाम्पल में हमने आपको ये समझाया था कि किस तरह से पोलैंड पे कब्जा हुआ, ठीक है। पोलैंड पे कब्जा होने के बाद में अलग एरिया को गेटोस कंस्ट्रक्ट कर दिए। गेटोस कंस्ट्रक्ट करने के बाद में गेटोस में जैसे लोग रह रहे थे तो उनको कितनी एट्रोसिटीज फेस करना पड़ रही थी। देखो माइग्रेट कर रहे हैं लोग, कितना सारा अपना सामान है, इन सभी लोगों के अपने घर अपनी प्रॉपर्टी होगी, लेकिन क्या है, लेकिन क्योंकि रेशियल यूटोपिया कह सकते हैं कि रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के चलते सब कुछ छोड़ छाड़ के अपने फैमिली के साथ में, अपने घरवार के साथ में जाना पड़ रहा है। ये देखिए यहाँ पे एक छोटा सा बच्चा है मासूम सा, उससे क्या करना पड़ रहा है, मतलब एक टेरर का जो माहौल रहता है वो क्रिएट हो गया था पूरी तरह से। ये सारा सब कुछ पढ़ लिया हमने। अब हम देखेंगे, देखो ये जो टाइम पीरियड है 39 से 45, तो हमने आगे वाले वीडियोस में डिस्कस किया था कि genocide and war became the two sides of the same coin. तो उसमें हम यही देखेंगे कि अब लोगों को मारा जा रहा था तो कैसे मारा जा रहा था। तो स्टेप्स टू डेथ अगर पढ़े हम कि किस तरह से लोग मारे गए, तो वो सारा सब कुछ आपको एक ब्रीफ स्केच दूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में। इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास 4th से क्लास 12th तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you very much.